आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बिल्कुल ढाबे स्टाइल में आलू और मटर की सब्ज़ी। तो जो कि बहुत ही टेस्टी होती है एकदम ढाबे के स्टाइल में और ये बहुत ही कम सामान में बन, झटपट बन जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी में दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर लिया है। अब हम लोग इसमें डालेंगे दो छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा बड़ा चम्मच गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक। अब हम लोग इसमें पानी डालकर इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। अब हम लोग एक कढ़ाई में एक छोटी कटोरी सरसों का तेल ले लेंगे। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ किया है, आप चाहे तो कोई और भी तेल यूज़ कर सकते हैं। अब हम लोग इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, चार से पाँच हरी मिर्च को मैंने काट लिया, वो हम लोग डाल देंगे। बारीक कटा हुआ एक छोटा चम्मच अदरक, दो तेज पत्तों को मैंने बीच बीच से तोड़ लिया था, वो भी हम लोग इसमें डाल देंगे। अब हम लोग इसमें डालेंगे लहसुन। मैंने एक बड़ा लहसुन की जो कली है उसे मैंने एक एक साबुत करके निकाल लिया था। अब हम लोग इसे सुनहरा होने तक तेल में तलेंगे। तो आप देख सकते होंगे हमारा जो मिर्च का कलर है वो चेंज हो चुका है। तो अब हम लोग इसमें डालेंगे प्याज। मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए थे, मैंने उसे अच्छे तरीके से काट लिया है इस तरीके से। अब हम लोग प्याज को भी तब तक तेल में भूनेंगे जब तक कि हल्का नरम नहीं हो जाता।
जब हमारा प्याज हल्का नरम हो जाए तो हम लोग उसमें डालेंगे मटर। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की कटोरी से मैंने मटर इसमें डाला है। अब हम लोग इसमें डालेंगे अपने मसाले जो कि मैंने शुरू में ही बना के रख दिए थे। मसाला डाल के हम लोग जो बची हुई कटोरी में मसाले रह गए थे उसमें हम लोग पानी डालकर उसे भी इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए हमारा जो मसाला है वो भुन चुका है। आप देख सकते होंगे तेल जो है वो ऊपर ऊपर आ चुका है। तो हम लोग अपने आलू को इस तरीके से दबाकर, मैंने उबले हुए आलू यूज़ किया था। मैंने उबले हुए आलू को पाँच से छः उबले हुए आलू लिया हुआ है। उसे हम लोग इस तरीके से अंगूठे से दबाकर फोड़ दें, इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में बांट देंगे। ध्यान रहे ये बहुत गर्म होता है तो अपने हाथों को बचाते हुए इसे अच्छी तरीके से हम लोग छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देंगे। ये आप देख सकते होंगे हमारा जो मसाला है वो अच्छी तरीके से भून चुका है। तो अब हम लोग इसमें अपने उबले हुए आलू डाल देंगे। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हर एक चीज़ आपस में अच्छी तरीके से मिल जाने चाहिए। हमारे जो उबले हुए आलू हैं वो अच्छे तरीके से मसाले में मिल जाने चाहिए। तो इसे बहुत ही अच्छे तरीके से आप मिला लें और बस इसे हम लोग दो तीन मिनट के लिए और पकाएंगे। अब मैं इसमें डालूँगी एक छोटा कटा हुआ टमाटर। हम लोग फिर से इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं।
तो अब मैं इसमें डालूँगी एक बड़ा कटोरी पानी। पानी डालकर हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। जब आपका मसाला अच्छी तरीके से भून जाए तो आप इसमें पानी ऐड कर दें। और बस हम लोग इसे थोड़ी देर के लिए और पकाएँगे, लगभग एक से दो मिनट के लिए। जब तक हमें इसमें एक उबालना आ जाए तब तक हम लोग इसे पकाएँगे। तो इसे बस दो मिनट के लिए ढक दें। तो ये देखिए हमारा सब्ज़ी है, बिल्कुल ढाबे की तरह वो बनके रेडी हो चुकी है। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।